तो नमस्कार साथियो एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चनल सत्या सपोर्ट में और मैं हूँ रिशब दोस्तो तो आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कन्या सुमंगला योजना के विशे में क्या है ये कन्या सुमंगला योजना और इस तो भर दीजगा और पूरी जानकारी में आपको वीडियो में देता हूं तो वीडियो को लास्तक दोस्तों जरूर देखेगा उससे पहले बताना चाहूंगा अगर प्रथम बार आप हमारे चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो यह सब्सक्राइब का रेड बटन है इसको समंगला योज्ञा जब आप कन्या समंगला योज्ञा सर्च करते हैं तो यह जो दूसरे नंबर पर आपको वैब साइट मिल रही है कन्या समंगला योज्ञा गबर्मेंट आफ उत्तर प्रदेश तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है कन्या समंगला जो योज्ञा है पूरे समाजिक तानावाना स्वेंब में जटिल और संबेदी है और समाजिक धार्मिक सेक्चिक और परिवारिक परिस्थितियां महला और बालिकाओं के लिए अनाधिकाल भाव से बेदभाव पूर्ण रही है तो मतलब अगर मैं इसको पूरा पढ़के इसका निसकर से बताऊं तो समंगला योजना उसको चलाया है सरकार ने फिलाल यह हमारा इतना इंपोर्टेंट भाग नहीं है जो यह वाला है इसको आप खुद भी पढ़ सकते हैं मैं आपको देखें बहुत जो आवश्यक जान करिए वो बता देता हूं तो क्या लाब मिलेगा और कैसे मिलेगा तो इ पूर्वन्ना हुआ है मतलब 14-2018 के बात जिनका जन्म हुआ है उनको सरकार 1000 रूपए से लावानवित कराएगी और ऐसी जो बालिकाए हैं जिनका सेक्षल सत्र के दौरान प्रतम कक्षा में प्रवेश लिया है जो पहली बार इसकूल जा रही है उनको 2000 रूपए की रासी स से लावानवित किया जाएगा और चतो सिस्रैणी में जो है जिनका सेक्षल सत्र चालू है और शटी कक्षा में प्रवेश लिया है मतलब 5 मीं के बाद जो छटी कक्षा में बालिकाएं प्रवेश लेती हैं उनको सरकार 2000 रूपए देगी और जो कक्षा जो चात्राएं नभ दिप्लोमा या फिर डिगरी या फिर किसी भी मतलब ग्रेजुशन में अगर लिया है एडमिशन तो उनको 5000 रूपए की राशी से लावानवित किया जाएगा अब इसकी इलेजिबिलिटी क्या है किन-किन लोगों को मिलेगी है तो मैं बता दूँ आपको सबसे पहले तो ल सार कार्ड राशन कार्ड वोटर आईडी कार्ड या विद्धो टेलीफोन बिल भी दे सकते हैं और वो उत्तर प्रदेश का ही होना चाहिए परिवार की जो आए वारसिक वो तीन लाग से कम हो तीन लाग से जादा ना हो और किसी भी परिवार के जो है अधिक्तम दो ही बच से होने चाहिए और अगर आपके जो बच्चे हैं मतलब अगर आपके दूसरी बार में अगर जुड़वा संतान पैदा होती है तो जुड़वा संतान होगी उसमें अगर एक बालिका है तो उसको जरूर लाब मिलेगा और दोनों ही बालिका है तब भी उन्हें जरूर तो इसमें हमने अपनी description में website का link दे दिया जिस पर हमने बहुत आशान भासा में लिख रखाया सारा कुछ तो आप बहां से भी पढ़ सकते हैं दोस्तों और इसको apply करने के लिए आपको अपने नजदी की जनसेवा केंद्रा CST Center पर सम आपको contact करना होगा और आप बहां से इस